सब्सक्राइब कीजिए टेक्नोविक्रांट चैनल को और बेल आइकन बजाईए आल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए हलो दोस्तो टेक्नोविक्रांट में आप सभी का स्वागत हैं सो फैनली रियल्मी वालों ने अपने रियल्मी 11 प्रो के अंदर रियल्मी यूआई 4.0 बेस्ड ओन एंडरायट 13 का न्यू सॉप्टेर अपडेट रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के उपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर से देखने को मिलते हैं साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस की स्टेप से देखने को मिलता है इसका गेम परफॉर्मेंस की स्टेप से देखने को मिलता है तो यहाँ पर मैं इस update का complete detail बताने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को last तक जरूर देखिएगा, तो चलिए start करते हैं अब यहाँ पर bugs और features वगरे के बारे में बात करने से पहले, यहाँ पर आप device detail चेक आउट कर सकते हैं उसके लिए हम चलते हैं phone के setting में, नीचे के side about device में, यहाँ पर उपर के side देखेंगे आपको realme UI के साथ official version देखने को मिलता है और realme 11 pro का model number RMX3771 देखने को मिलता है बात की जाईस update के basic information की, तो यहाँ पर आपको 540 bracket में EX01 करके new update देखने को मिलता है और इस update का जो size है 889.96 MB का है और यह आपको realme UI 4.0 के update के साथ official version देखने को मिल जाता है बात की जाईस update के बाद इसके android security page की, तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको android 13 के update के साथ 5th September 2023 का current month का latest enhanced android system security देखने को मिलता है इस update के साथ इसके लाओ बात की जागले change की तो system के अंदर यहाँ पर system में जो भी छोटे-मोटे non-issue थे bugs वगरा देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे की आप आपको better experience देखने को मिलता है साथ ही यहाँ पर जो dynamic computing engine है उसको optimize करके improve कर दिया है जिससे की जो battery life, speed, apps opening, closing, swapping, up, down वगरा जो है काफी smooth और fast देखने को मिलता है साथ ही यहाँ पर system में fluency problem था उसको भी यहाँ पर optimize करके better कर दिया है साथ ही दोस्तों इससे पहले वाले update में काफी सरी user को lagging issue देखने को मिलता था यहाँ तक कि मेरे को भी lagging issue देखने को मिलता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि आप आपको काफी smooth swapping up down, apps opening, closing वगरा देखने को मिलता है इसके लावा बात की जागले change की तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके phone का screen जो है off रहता था उस time भी आपको बार बार placing issue देखने को मिलता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि आप आपका phone का screen off रहता है तो वो proper way में देखने को मिलता है जो light placing problem था वो यहाँ पर solve हो चुका है इसके लावा बात की जागले change की तो वो आपको मिलते हैं दोस्तों screenshot के अंदर अगर दोस्तों आप screenshot लेते हैं three finger से तो उस time पर failure issue देखने को मिलता था कुछ कुछ situation में three finger से screenshot नहीं होता था तो उस problem को भी इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आपको better three fingers screenshot देखने को मिलता है इसके लावा बात की जागले change की तो वो आपको मिलता हैं दोस्तों network के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो network का stability है उसको यहाँ पर और भी optimize करके better कर दिया है जिससे कि अब आपको और भी better network देखने को मिलता है पहले दोस्तों कुछ कुछ user को network up down का problem होता था connection failure issue देखने को मिलता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आपको network problem solve देखने को मिलता है एंडगे इस बात की जाए इस update के बाद इसके battery performance की तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों इसका जो battery draining का problem था उसको यहाँ पर clearly mention किया है update log में लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो battery backup है, battery performance है वो यहाँ पर काफी बुरा देखने को मिलता है आपको काफी ज़्यादा battery draining अभी भी देखने को मिल रहा है इससे पहले वाले update में आपको better देखने को मिलता था लेकिन इस update के बाद आपको आर भी ज़्यादा battery draining का problem फेस करना पड़ रहा है साथ दोस्तों अगर आप charging करते हैं, पहले से यहाँ पर काफी slow charging देखने को मिल जाता है एंड गए इस बात किजा, इस update के बाद इसके game performance की तो यहाँ पर दोस्तों जो game performance है, वो पहले से better देखने को मिलता है अभी आप game खेलते हैं, तो आपको better performance देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों अगर आपको ज़्यादा time तक game खेलते हैं, तो आपको आर भी ज़्यादा battery draining और overeating का problem देखने को मिलता है साथी दोस्तों overeating की वज़ा से यहाँ पर game में lagging इसू और frame drop इसू अगर भी देखने को मिल जाता है बाकी आप normal condition में game खेलते हैं, तो आपको better और smooth gameplay देखने को मिलता है अब दोस्तों बात की जाए features की, तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दू कि इस update के बाद आपको कोई भी new features देखने को नहीं मिला है लेकिन दोस्तों अगर आप realme UI 5.0 based on android 14 का apk file install करते हैं, तो आपको कुछ-कुछ new features देखने को मिल जाते हैं बाकी इस update के बाद आपको कोई भी new features देखने को नहीं मिलता है तो यहाँ पर सबसे पहले features की बात करें तो अगर दोस्तों आपको इस भी image को wallpaper set करते हैं, जैसे ही set as wallpaper करके apply करते हैं तो यहाँ पर आपको new changes देखने को मिल जाता है, पहले दोस्तों आपको यह center में देखने को मिलता था, लेकिन दोस्तों अभी आपको left align में देखने को मिल जाता हैं, जो की काफी cool look देखने को मिल रहा है इसके अलावा बात की जागले features की तो वो आपको मिलता है दोस्तो realme share में यहाँ पर देखेंगे दोस्तो अगर आपको कोई भी video photo अगरा share करते हैं तो उसका जो device का name है वो आपको कुछ इस type से देखने को मिलता है अगर वो photo अगरा डाले रहते हैं तो यहाँ पर photo अगरा देखने को मिलेगा अगर वो कुछ भी डाला नहीं रहता है तो आपको brand का full name देखने को मिलेगा और छोटा सा phone का icon देखने को मिलेगा साथ ही आपको कुछ भी send करते हैं इमेज वगरा वो send होने के बाद automatic आपको preview भी देखने को मिल जाता है इसके लाओ बात कीज़े अगले changes की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर battery के section में यहाँ पर देखेंगे दोस्तो आपको smart charging और stop charging at 80% वाला features देखने को मिल जाएगा smart charging के थूँ दोस्तो आपको जो optimize night charging वाला features है वो यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि आपके habit को count करके यहाँ पर charging को perform करेगा साथ दोस्तो अगर आप stop charging at 80% को on करते हैं तो वो 80% के बाद आपको काफी slow charge देखने को मिलेगा जिससे की जो आपके battery का health है वो यहाँ पर सही देखने को मिलेगा इसके लावा बाद की जागले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर connection and sharing के अंदर ओवर्क का यहाँ पर दोस्तो आपको new ओवर्क देखने को मिलता है पहले दोस्तो ओपो का official ओवर्क रहता था लेकिन आप realme कही ओवर्क देखने को मिल जाता है यह दोस्तो आपको online data वगरा यूज करने में काफी मदद करता है इसके थूर दोस्तो आप कोई भी data को cloud में store कर सकते हैं उसके बाद आप उस data को कहीं भी जाकर use कर सकते हैं बस आपको cloud.realme.com में login करना है उसके बाद आप जो भी data cloud में upload किये हैं उसको आप कहीं से भी use कर सकते हैं साथ ही यहाँ पर connection and sharing के अंदर ही realme share का option देखने को मिल जाता है यह दोस्तो पहले आपको so नहीं होता था लेकिन अब आपको so होने लगा है साथ ही इसके अंदर जाएंगे तो आपको 10 minute के लिए on up करने का option देता है अगर आप 10 minute तक on रखते हैं तो वो 10 minute के बाद automatic off हो जाएगा तो यहाँ पर आपको realme share का option so हो गया है इसी के साथ अगर आप weather apps को install करते हैं तो आपको new weather apps का interface देखने को मिलेगा पहले दोस्तों यह weather information दिखाता है वो यहाँ पर left align में था जिसको यहाँ पर center में कर दिया है साथ ही आपको नीचे में sunrise और sunset का option देखने को पहले half moon cut में देखने को मिलता था उसको आप सीधे line में कर दिया है पहले यह half moon में देखने को मिलता था तो यहाँ पर काफी सारे छोटे छोटे changes देखने को मिल जाते हैं और इन सभी छोटे मोटे changes या features को आप अपने phone में use करना चाहते हैं तो उसके लिए दोस्तों मैंने video के description में अपने telegram group का link जो है add कर दिया है आप यहाँ पर जाकर system application को update कर सकते हैं यहाँ पर आपको realme UI 4.0 and realme UI 5.0 का का काफी सारे system application देखने को मिल जाता है लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर आप realme UI 5.0 का application इंस्टाल करते हैं तो carefully install कीजेगा क्योंकि दोस्तों कुछ-कुछ apps में tracing issue अगरा देखने को मिल जाता है तो आप अपने risk में carefully install कीजेगा अगर apps tracing issue अगरा देखने को मिलता है तो वो आपकी जवाबदारी होगी तो आप अपने risk में install कीजेगा तो यह रहा इस update का full review दोस्तों यह update आपको मिला है की नहीं मिला है और अगर मिला है तो कौन से bugs और new features देखने को मिले आप मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में वीडियो पसंद आया होगा तो like, share, subscribe करना ना भूले मिलते हैं हम next वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care दोस्तों